हो गए शुरू? अभी तो काफी टाइम बचा हुआ है royal rumble के लिए, लेकिन प्रिडिक्शन सभी से करनी है क्योंकि भाई देखो स्वागत तो करना ही पड़ता है royal rumble winner का बहुत पहले से, राइट?
Four, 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 four.
तो yes, so my champions of the world, मैं हूं 3dxchetan and yes, इस वीडियो में आज मैं 5 ऐसे अपने royal rumble अर्ली विनर्स को प्रिडिक्ट करने वाला हूं फॉर royal rumble 2023, जो कि I think उस दिन royal rumble को जीत सकते हैं। फीमेल सुपरस्टार का भी करेंगे, लेकिन फीमेल में मेरे पास 5 चॉइसेस नहीं है, नहीं एक चॉइस भी नहीं है, सिर्फ 2 चॉइसेस है। तो इसलिए फीमेल से शुरुआत कर लेते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम मैंने रखा है bayley का। ऑफ कोर्स लाइक आपको तो ये पता ही होना चाहिए ना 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 not because I am a big fan of Bayley, but आपको ये पता होना चाहिए कि bayley कितनी टैलेंटेड है और उसके अलावा बताओ कौन डिजर्व करता है royal rumble जीतना। तो ऐसे में मैंने bayley का नाम पिक किया है और अगला नाम जो मैंने पिक किया है वो है sasha banks का। It's because let's say कि bayley किसी कारण की वजह से royal rumble में परफॉर्म नहीं कर पाती, जिसके चांसेस मुश्किल है। I don't want that to happen. I don't even remember कि मैंने लास्ट टाइम bayley को royal rumble में लड़ते हुए कब देखा था। हर बार तो वो चैंपियनशिप मैच में ही थी। बट खैर sasha banks मेरे को इसीलिए लगता है because let's say कि रिटर्न अगर होता भी है तो royal rumble can be a great spot for you know that pop जो कि sasha banks के लिए आप गैदर कर सकते हो। और फोर हॉर्स वुमेन के लिए ही मैंने प्रिडिक्शन इसीलिए रखी है because Charlotte और बेकी जीत चुकी है यार, अब ये दो बची है, इन दोनों को भी विक्ट्री दिला के पहले इनका मामला सुलझा लो, बाद में आके देते रहना जो भी नए सुपरस्टार आ रहे हैं, ठीक है। So that is the reason मैंने bayley एंड sasha banks के नेम को इतना ऊपर रखा हुआ है और उसके अलावा पहली बात तो नीचे कोई है ही नहीं, तो इसीलिए the only two superstars I am betting my money on, that is Bayley and Sasha Banks for Royal Rumble Women's 2023। Now अभी हम मेंस की तरफ बढ़ते हैं और इस लिस्ट में जो मेंस की लिस्ट है ये जितना हम नीचे जाते जाएंगे उतनी हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी है मेरी तरफ से कि हाँ भाई ये जीतने वाला है। तो जिसकी जो शुरुआत रखी है वो है मैंने करी है Sami Zayn and Kevin Owens से। मेरे को लगता है कि सबसे कम प्रोबेबिलिटी है, बट मैंने इनको एज वाइल्ड कार्ड भी रखा हुआ है because इनको बहुत लोग मैं देखता हूँ कि royal rumble winner के तौर पे नहीं देखते। हाँ, I understand why, because of their story lines, because of their character. हालांकि हाँ, सिर्फ अच्छा मैच देने से कुछ नहीं होता, लोगों के अकॉर्डिंग एक एक अंदर से वो जज्बा होना चाहिए ना कि yes you are the one who can dethrone tribal chief. But at the same time Kevin Owens was the guy जो कि बेचारे एल रोड से कंफ्यूज हो गए। Then you have Sami Zayn जो कि roman reigns की छत्रो छाया में पलना बढ़ना चाहते हैं। बावजूद इसके जस्ट because I know कि Sami Zayn and Kevin Owens अगर royal rumble जीतते हैं तो वो अपने कैरेक्टर से कितना इन्फ्लुएंस कर सकते हैं रोड टू रेसलमेनिया को, इसीलिए मैंने उनको एज वाइल्ड कार्ड डाला हुआ है। And I pretty much believe कि अगर ये royal rumble जीतते हैं तो ये डिसअपॉइंट तो डेफिनेटली बिल्कुल भी नहीं कर, करने वाले। So that is the reason जो मेरा पहला नाम है वो है Sami Zayn and Kevin Owens. Next जो मैंने रखा है वो है fall and pray Karrion Kross. और karrion kross को मैंने थोड़ा और कम परसेंट में इसीलिए डाला हुआ है because I don't know कि अगले 5-6 महीने में क्या होने वाला है karrion kross के साथ। I am assuming the way he arrived Royal Rumble के बहुत बड़ा कंपेटिटर बन सकता है। इनफैक्ट जो ड्रू मैकिंटायर के लिए वाइब्स आई थी हमें 2019 की एंडिंग में, वही हमें karrion kross के लिए भी देखने को मिल सकती है। इसीलिए मैंने karrion kross को इस लिस्ट में भी डाला हुआ है। अगर लाइक wwe के मेन रोस्टर की बात करूँ तो सबसे इनएक्सपीरियंस बंदा इस लिस्ट के अंदर karrion kross ही है, और चांसेस भी मैंने इनके कम ही रखे हैं because you know again नया सुपरस्टार है तो इतना जल्दी कैसे कर सकते हैं। But at the same time मैं हमेशा बिलीव इसीलिए रखता हूँ because एक टाइम पे एल्बर्टो डेल रियो जीता था अपनी डेब्यू royal rumble, डेब्यू थी ना वो 2011 वाली, 40 बंदों की royal rumble वो जीत गया था। तो अगर wwe वो चीज़ कर सकती है तो karrion kross तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है भाई। मतलब सोच रहे हो एल्बर्टो डेल रियो का royal rumble जीतना और फिर एल्बर्टो डेल रियो वर्सेस एज मिलना। एज सबसे ज़्यादा गुस्सा तो एज को आया होगा कि यार मैं चैंपियनशिप ले इस, इसीलिए बैठा था, हट मैं तो रिटायर हो रहा हूँ फिर अब। <laughs> और ये मैं मजाक नहीं कर रहा, एज सही में रिटायर भी हो गया उसके बाद। <laughs> बट खैर वाइल्ड कार्ड मैंने sami zayn and kevin owens को तो कहा ही है, बट लग karrion kross रहा है, बट नहीं karrion kross मेरी पिक रहेगी। अगर लेट से कि अगर वो किसी यंग टैलेंट के साथ जाना चाहते हैं तो वो karrion kross है। आप डेफिनेटली चियांपा भी पिक कर सकते हो, Ciampa is also a great pick, but I am going with Karrion Kross because उन्होंने ऑलरेडी roman reigns को you know नजरें मिला ली हैं। नेक्स्ट जो मैंने रखा है वो है सेथ फ्रीकिन रॉलिंस। यस, एक और बार royal rumble जीत जाए तो क्या ही मजा आ जाएगा seth rollins का, राइट। मतलब अगर लेट से कि आपका ये 2022 पूरा साल अगर खराब गया है, देन आप इसको कैसे शुरू कर सकते हो एक अच्छी शुरुआत में। आप 2023 की royal rumble जीत जाओ, उससे ज़्यादा क्या अच्छा हुआ। आपकी जो इस साल की शुरुआत थी वो कितनी ख़राब हुई थी, आप roman reigns से जीते तो थे लेकिन डीक्यू की वजह से कितना बुरा मारा roman reigns ने। वही चीज़ अगर आप नेक्स्ट ईयर royal rumble में करते हो रिवर्स में और royal rumble जीतते हो, और वो भी इस कैरेक्टर के साथ, because 2018 की जो royal rumble seth rollins ने जीती थी, ऑफकोर्स फैंस का उसमें पीछे सपोर्ट था, brock lesnar के साथ जो राइवलरी चली थी रेसलमेनिया तक वो भी बढ़िया ही थी। तो मेरे को नहीं लगता कि अगर उस कैरेक्टर के साथ seth rollins इतना चल सकता है तो मैं मानने को रेडी ही नहीं हूँ कि ये वाला कैरेक्टर जो है लोगों को बेकार लगेगा royal rumble जीतते हुए। In fact he is the guy जो कि एक्चुअली में डिजर्व करता है royal rumble, कंसिडरिंग कि वो बंदा कितना हारा है। seth rollins ऐसी परफॉर्मेंस दे दे अगर royal rumble में कि फाड़ के ही रख दे, इसीलिए seth rollins का नाम मैंने इधर रखा है। ना दो नाम बचे हुए हैं जिसमें से नंबर 2 पर मैंने रखा है Bray Wyatt. As I said, Bray Wyatt is now everywhere. You cannot see him right now, but don't worry, Bray Wyatt definitely WWE के अंदर अब तो मेरे हिसाब से कंफर्म्ड ही समझ लो। अब बस ये है कि कब आएगा। Now my prediction is कि आ तो वो जल्दी जाएगा, but at the same time अगर वो थोड़ा रुकते हैं और royal rumble में एंट्री होती है ब्रे वाइट की नंबर थर्टी पर। If there is anyone in this list जो कि मैं चाहता हूं कि नंबर थर्टी से आगे जीते, it is Bray Wyatt. Bray Wyatt is not known his for his work but his character. तो ऐसे में नंबर थर्टी पर आने से जीतना सबसे ज़्यादा चांस उन्हीं का बन। इनफैक्ट अंडरटेकर, उनका कैरेक्टर भी सिमिलर है, राइट, और वो भी नंबर थर्टी से ही royal rumble जीते थे, तो इसीलिए ब्रे वाइट का भी इधर ही सेंस बनाएगा। And I am saying this because Bray Wyatt का फैन बेस है भाई तगड़ा, स्पेशली अगर वो one of those you know dangerous mask के साथ आने वाले, then I am all for it. जिताओ भाई ब्रे वाइट को। एंड फाइनली नंबर वन पर जो मैंने रखा है, जिसके मेरे को लगता है कि सबसे ज़्यादा चांसेस है नेक्स्ट ईयर के royal rumble जीतने के, because fans का पूरा सपोर्ट है, everybody is looking for that. And जिस तरह से दो हज़ार, अ, दो हज़ार बाईस में ऑल एलीट wrestling से दगा करके जो wwe में आए हैं, ओ हो हो, yes, adrenaline in my soul, Cody Rhodes, और जिता दो इन्हें royal rumble. Now people are saying number thirty पर जॉन सीना का रिक्रिएशन करेगा। I am like, are you serious? Are you freaking serious? Like Cody Rhodes at number one position और number two position is way much better idea than number thirty. You are saying कि नंबर थर्टी पर आने से सरप्राइज मिलेगा। ओह बहुत बढ़िया, ये तो वही वाली बात हो गई भाई, मेरे को ना सरप्राइज गिफ्ट में ना ये डायमंड की रिंग चाहिए। ओ ठीक है भाई, सरप्राइज हो जाना, लेकिन फिर जब मैं दूंगा तो। <laughs> ये तो कोई सेंस ही नहीं बनाता। मेरे को तो लगता है कि नंबर थर्टी से ज़्यादा सरप्राइज लोग नंबर वन पे ही हो जाएंगे, नंबर वन या फिर नंबर टू पर। I mean सोचो ना खुद, नंबर वन पर seth rollins आ रहा है, नंबर टू पर Cody Rhodes आ रहा है, just like Edge and Orton ने जिस तरह से दो हज़ार इक्कीस के royal rumble में किया था। और Cody Rhodes का जो आपने रन देखा होगा थोड़ा सा wwe के अंदर, और जिस तरह से वो अपने टॉन पैक के साथ हेल इन अ सेल में फाइव स्टार मैच खींच के ले गया, do you think he is that type of guy जो कि नंबर थर्टी पर आकर जीतने में बिलीव करेगा या फिर नंबर वन पर आकर सब पूरा सर्वाइव करके जीतने में बिलीव करेगा? Tell me. And Cody Rhodes can do that. If I remember correctly, कोई सी तो royal rumble थी, नाम मेरे को याद नहीं रहा, I think दो हज़ार तेरह या बारह के आसपास होगी, जिसमें Cody Rhodes एंड मिज ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। तो Cody Rhodes definitely can survive and बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे सकता है royal rumble में, specially now with this character. तो ऐसे में Cody Rhodes का मेरे को लगता है कि नंबर वन या नंबर टू पर आना बहुत ही ज़्यादा सेंस बना सकता है, और उनका royal rumble जीतना तो मेरे को तो लगता है कि इनएविटेबल है। तो ये सारे सुपरस्टार्स हैं मेरी, मेरी तरफ से जो कि मेरे को लगता है कि जीत गए तो कोई दिक्कत नहीं, मेरी तरफ से अपना पैसा वसूल हो गया। और पहले वीडियो इसीलिए बना दी, मतलब ये होना चाहिए ना कि अरे मैंने तो पहले ही बोल दिया था। <laughs> तो इसमें से अगर कोई जीत गया तो बढ़िया है, बाकी brock lesnar का तो लास्ट में बैटिंग ऑर्डर आ ही जाता है। मतलब हम कुछ भी बोल ले, एंड में जब तक royal rumble आती है तब तक बैटिंग ऑर्डर आ जाता है कि brock lesnar royal rumble जीतने वाला है। We are like क्या brock Lesnar W W championship match में नहीं था? They are like कि हाँ है, लेकिन देखना तुम रंबल। एंड जैसे हम रंबल देखते हैं brock lesnar एक्चुअली में रंबल जीत जाता है। सो वो तो खैर हो ही सकता है, बट ये थी मेरी लिस्ट। डेफिनेटली कमेंट्स में मैं आपसे अपने टॉप टू पिक्स जानना चाहूंगा royal rumble के लिए, जो कि आपको लगता है कि नेक्स्ट ईयर जीत सकते हैं। कमेंट्स में लिखो, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।